Good morning students, this is biology faculty from ELITE Institute, Boring Road, Patna. Last lecture के अंदर हम लोगों ने पढ़ा था mega sporogenesis, mega gametogenesis and then हम लोगों ने देखा था पॉलिनेशन क्या होता है और पॉलिनेशन के एजेंट्स के बारे में डिस्कस करा था। आज के लेक्चर में हम लोग कुछ फ्लोरल रिवॉर्ड्स देखेंगे, देखेंगे कि प्लांट और पॉलिनेशन का क्या रिलेशन है, प्लांट और पॉलिनेटर का क्या रिलेशन है, एंड फिर हम लोग देखेंगे pre fertilization event, fertilization event देखेंगे, फिर फर्टिलाइजेशन के बाद का इवेंट डिस्कस करेंगे। सो स्टूडेंट्स, फ्लोरल रिवॉर्ड सबसे पहले हम लोग देखते हैं, यानी uh, अगर आपसे पूछा जाए सबसे सेफ प्लेस लैंड के लिए पॉलिनेटर्स के लिए uh, क्या होता है, तो that is Amorphophallus. Amorphophallus जो है ये सबसे टॉलेस्ट फ्लावर है, इसका जो हाइट है वो छः फीट हाइट है एंड ये जो पॉलन ग्रेन है, इसका जो पॉलन ग्रेन होता है वो एडिबल होता है और इसमें नेक्टर होता है, तो जो पॉलिनेटर्स होते हैं उनके लिए काफ़ी यूज़फुल होता है और हाइट है ज़्यादा, इसलिए हम लोग बोलते हैं सेफ प्लेस होता है लैंडिंग के लिए। अब नेक्स्ट हम देखते हैं प्लांट्स का और पॉलिनेटर का रिलेशनशिप। कैसा relationship? Symbiotic relation. Symbiotic relation हम लोग जानते हैं, हम लोगों ने डिस्कस करा हुआ है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्या होता है। वैसा रिलेशनशिप जिसमें जो दो स्पीसीज़ होते हैं, दोनों स्पीसीज़ एक दूसरे पे क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं, एक दूसरे को हेल्प करते हैं फॉर सर्वाइवल, ठीक है ना। सो प्लांट पॉलिनेटर रिलेशनशिप अगर हम देखें तो देखिए एग्जाम्पल पहला हमने लिया है युका, ये प्लांट है, और प्रोन्यूबा मॉथ, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, the insect, ये जो मॉथ है ये क्या कर रहा है, lay their egg in locule of ovary. Insects egg को ले करता है कहाँ, प्लांट के ओवरी में, ओवरी के लोक्यूल में, एंड पॉलिनेट दी फ्लावर, और फ्लावर को क्या करता है ये पॉलिनेट करता है। तो क्या हुआ, इन इस इन दोनों को किस तरह से फ़ायदा हुआ, जो मॉथ है इसका एग सेफली ग्रो कहाँ किया, ओवरी में प्लांट के, और उसके बदले प्लांट को इन्होंने क्या कर दिया, पॉलिनेट कर दिया, फ्लावर को, उस प्लांट के फ्लावर को पॉलिनेट कर दिया। तो इनका पॉलिनेशन प्रोसेस भी हो गया और इंसेक्ट्स का एग भी सेफली क्या हो गया, ग्रो कर जाएगा। खैर, तो इसी को हम बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, जिसमें बोथ the species क्या हो रहे हैं, बेनिफिट हो रहे हैं, वो दोनों ही स्पीसीज़ को फ़ायदा हो रहा है, और इसको हम और बोलते हैं म्यूचुअलिज्म, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम एग्जांपल देखें तो मेल कल्पा वास्प और दूसरा ऑफ्राइसिस यानी ऑर्किड फ्लावर। इसमें क्या हो रहा है कि flower resembles female partner of the insect. Insects की का की जो फीमेल पार्टनर है वो बिल्कुल ऑर्किड फ्लावर के फीमेल पार्टनर की तरह दिखती है, ठीक है। सो अप्रोचेस फॉर कॉपुलेशन, यानी जब ये कॉपुलेशन के लिए जाता है तो ये जो इंसेक्ट है उसको अपनी फीमेल समझ लेता है, but pollination take place and call pseudo pollination. तो पॉलिनेशन तो हो जाता है बट ये सही पॉलिनेशन नहीं है, ये क्या है, स्यूडो पॉलिनेशन है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या हुआ है, जो ऑर्किड फ्लावर है उसने इंसेक्ट्स के फीमेल के साथ क्या कर लिया, पॉलिनेशन कर लिया। तो इस चीज़ को हमें याद रखना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, स्यूडो, स्यूडो मतलब फॉल्स कॉपुलेशन हो रहा है, खुद के फ्लावर के साथ नहीं हो रहा है, खुद के फीमेल फ्लावर के साथ पॉलिनेशन नहीं हो रहा है। क्लियर? सो ये जो रिलेशनशिप है इसे हम बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। तो यहाँ हम देख रहे हैं प्लांट पॉलिनेटर का रिलेशन। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको इकोलॉजी में भी देखने को मिलेगा। सो, ये जो रिलेशनशिप है ये रिलेशनशिप है प्लांट पॉलिनेटर का। क्लियर? एक बार आप इसको फिर से देख लीजिएगा। ये इसे हम बोलते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, और ऐसा रिलेशनशिप जिसमें दोनों स्पीसीज़ को फ़ायदा होगा तो उसे हम बोलेंगे क्या, उसे हम बोलेंगे म्यूचुअलिज्म। क्लियर? जैसा हम फर्स्ट केस में देख रहे हैं दोनों स्पीसीज़ को क्या हो रहा है, फ़ायदा हो रहा है, तो इसे हम बोलते हैं म्यूचुअलिज्म। सो स्टूडेंट्स, अब हम लोग देखते हैं ये जो इनब्रीडिंग डिवाइस है ये क्या होता है। इनब्रीडिंग डिवाइस कहने का मतलब वैसे फैक्टर जो सेल्फ पॉलिनेशन को प्रिवेंट करते हैं, प्रमोट करते हैं, ठीक है ना। यानी फैक्टर्स प्रमोटिंग ऑटोगैमी, यानी ऑटोगैमी हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में देखा था पॉलिनेशन के टाइप्स को, जिसमें ऑटोगैमी का मतलब क्या था, सेल्फ पॉलिनेशन। जिटनोगैमी एक तरह का आ, बोल सकते हैं मॉर्फोलॉजिकली क्रॉस पॉलिनेशन था बट जेनेटिकली सेल्फ पॉलिनेशन था, ठीक है ना। सो, हम लोगों ने देखा था पॉलिनेशन के टाइप, उनमें से जो ऑटोगैमी है, ऑटोगैमी को हम किस तरह से प्रमोट कर सकते हैं, मतलब अगर हमें सेल्फ पॉलिनेशन कराना है तो सेल्फ पॉलिनेशन कराने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स हैं। सबसे पहला तो सेल्फ पॉलिनेशन होने के लिए जो प्लांट है, जो फ्लावर है, वो बाइसेक्सुअल होना चाहिए। बाइसेक्सुअलिटी मतलब मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर दोनों ही होने चाहिए एक ही प्लांट में। दूसरा होमोगैमी। होमोगैमी कहने का मतलब maturation of anther and stigma at the same time. वो जो दोनों फ्लावर है, दोनों फ्लावर के एंथर और स्टिग्मा दोनों का मैच्योरेशन सेम टाइम पे होना ज़रूरी है, तो इससे सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस बढ़ जाते हैं। एंड तीसरा जो केस एनसीईआरटी में क्लियरली मेंशन है that is cleistogamy. Cleistogamy हमें देखने को मिलता है ऑक्जेलिस, वियोला, कॉमेनिला, इन सब में। इसमें क्या होता है, जो फ्लोरल बर्ड है यानी जो फ्लावर है नेवर ओपन, खुले हुए नहीं रहते हैं।
टू इंश्योर सेल्फ पॉलिनेशन. इससे क्या होता है, कोई बाहर से आकर के उसको पॉलिनेट नहीं करता, कर सकता है और इससे क्या हो जाता है, सेल्फ पॉलिनेशन हो के चांसेस ज़्यादा होते हैं। And flower are also called cleistogamous, और उस तरह के फ्लावर जो कि ओपन नहीं रहते उसे हम बोलते हैं cleistogamous. But flower with exposed anther and stigma, और वैसे फ्लावर जिनमें एंथर और स्टिग्मा क्या रहता है, एक्सपोज रहता है, उसे हम बोलते हैं कैस्मोगैमस, ठीक है। सो कैस्मोगैमस ऑटोगैमी को प्रमोट नहीं करता है, कौन प्रमोट करता है, क्लिस्टोगैमस। यानी जो फ्लावर है वो ओपन नहीं रहने चाहिए, क्लियर। सो अगर आपसे पूछा जाए what are the factors which promote autogamy, तो कौन-कौन से फैक्टर हो जाएंगे, bisexuality, homogamy and cleistogamy.
Next is out breeding device. जैसा कि हम लोगों ने देखा इन ब्रीडिंग डिवाइस मतलब वैसे फैक्टर्स जो ऑटोगैमी को प्रमोट करते हैं, तो आउट ब्रीडिंग डिवाइस कहने का मतलब वैसे फैक्टर जो क्रॉस पॉलिनेशन को प्रमोट करते हैं। सो क्रॉस पॉलिनेशन कहने का मतलब क्या होता है कि अगर अलग-अलग प्लांट के फ्लावर के बीच क्या हो रहा, पॉलिनेशन हो रहा, तो उसे हम क्या बोलते हैं, cross pollination. So cross pollination को प्रमोट करने का जो सबसे पहला फैक्टर है वो क्या है, यूनिसेक्सुअलिटी। यानी जो फ्लावर है वो कैसा होना चाहिए, यूनिसेक्सुअल होना चाहिए। इसे हम बोलते हैं डाइक्लिनी, ठीक है। यू यानी दो अलग-अलग प्लांट्स में, अ, मेल और फीमेल फ्लावर होने चाहिए, तभी क्या होगा, क्रॉस पॉलिनेशन के चांसेस ज़्यादा हैं। हाँ, लेकिन यूनिसेक्सुअलिटी जिटनोगैमी को प्रिवेंट नहीं कर सकता है, क्यों? क्योंकि जिटनोगैमी अगर आपको याद हो तो सेम प्लांट की अलग-अलग फ्लावर के बीच क्या हो रहा था, पॉलिनेशन हो रहा था, ठीक है। तो ये देखने में तो क्रॉस पॉलिनेशन है, बट अगर, अ, ज-, जेनेटिकली बात करें तो ये क्या सेल्फ पॉलिनेशन है। तो यूनिसेक्सुअलिटी जिटनोगैमी को प्रिवेंट नहीं कर सकता है। इसके बाद दूसरा जो फैक्टर है that is dichogamy. Dichogamy क्या होता है, maturation of anther and stigma at different time. जैसा कि हमने इनब्रीडिंग डिवाइस, इनब्रीडिंग फैक्टर्स में देखा था कि अगर सेल्फ पॉलिनेशन कराना है तो एंथर और स्टिग्मा का सेम टाइम पे मैच्योर होना ज़रूरी है, बट अगर क्रॉस पॉलिनेशन कराना है तो एंथर और स्टिग्मा का अलग-अलग टाइम पे मैच्योरेशन ज़रूरी है, ठीक है ना। तो इसे हम बोलते हैं dichogamy. Next is pollen prepotency. इसमें क्या हो रहा है, germination of pollen grain of other flower earlier than the pollen grain of same flower. यानी जो पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन है दूसरे फ्लावर का वो पहले हो जा रहा है, अ, है earlier than the pollen grain of the same flower. मतलब एक ही प्लांट में जो दूसरा फ्लावर है उससे पहले क्या हो जा रहा है, पॉलन ग्रेन का जर्मिनेशन अगर हो रहा है तो इसे हम क्या बोल रहे हैं, पॉलन प्री पोटेंसी। फिर यानी germination of pollen grain, pollen grain का जर्मिनेशन दूसरे फ्लावर का सेम फ्लावर से पहले हो जा रहा है, तो इसे हम बोल रहे हैं पॉलन प्री पोटेंसी।
तो क्रॉस पॉलिनेशन को कौन कौन प्रमोट कर रहा है? पहला यूनिसेक्सुअलिटी, दूसरा डिकोगैमी यानी maturation of anther and stigma different time, अलग अलग टाइम पे एंथर और स्टिग्मा का मैच्योरेशन हो रहा है। और तीसरा पॉलन प्री पोटेंशी यानी जो पॉलन ग्रेन है दूसरे फ्लावर का वो पहले ही जर्मिनेट कर जा रहा है सेम फ्लावर से। क्लियर? सो ये जो है हम तीन देख रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये वैसे फैक्टर्स हैं जो किसको प्रमोट करते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन को प्रमोट करते हैं। क्लियर? कुछ और भी फैक्टर्स हैं, देखते हैं कौन कौन से फैक्टर हैं। Next factor is heterostyly. Heterostyly क्या है? Different length of stamen and style. Stamen और स्टाइल का जो लेंथ है वो क्या होगा, अगर अलग-अलग होगा, डिफरेंट लेंथ का होगा तो इससे भी क्रॉस पॉलिनेशन के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर सेम लेंथ का होगा तो क्या होगा, तो सेल्फ पॉलिनेशन हो जाएगा, सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। इसीलिए अगर डिफरेंट लेंथ का होगा तो क्रॉस पॉलिनेशन के चांसेस ज़्यादा होंगे, तो इसे हम बोलते हैं हेट्रोस्टाइली। Next is herkogamy. Herkogamy क्या है? Some mechanical barrier which discourage self pollination even after bisexuality. कुछ मैकेनिकल बैरियर क्या करते हैं, डिस्करेज किसको करते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन को, मतलब सेल्फ पॉलिनेशन को रोकते हैं इवन अगर वो बाइसेक्सुअल प्लांट हुआ, फ्लावर हुआ तो भी। ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं हर्कोगैमी, यानी कोई मैकेनिकल बैरियर के थ्रू सेल्फ पॉलिनेशन को रोकना। नेक्स्ट is self sterility या सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। कहने का मतलब inability of pollen grain of the same flower to germinate on stigma, मतलब जो फ्लावर है वो खुद के फ्लावर पे ही जर्मिनेट नहीं कर सकता, खुद के स्टिग्मा पे जर्मिनेट नहीं कर सकता है पॉलन ग्रेन, उसे हम बोलेंगे सेल्फ स्टेराइल, मतलब खुद के ही फ्लावर को वो पॉलिनेट नहीं कर सकता, उसके पास ये एबिलिटी नहीं है कि वो खुद के फ्लावर को पॉलिनेट कर सके, तो इसे हम बोलते हैं सेल्फ स्टेरिलिटी या self incompatibility. Clear? So these are some of the factors जो कि आउटब्रीडिंग को क्या करते हैं, यानी क्रॉस पॉलिनेशन को क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं। कौन कौन से फैक्टर हो गए? पहला हमने देखा यूनिसेक्सुअलिटी, दूसरा डिकोगैमी, तीसरा pollen prepotency, next is heterostyly, herkogamy and self sterility. तो these all are the factors which promote cross pollination.
Next is artificial hybridization. Hybridization हम लोग जानते हैं क्या होता है। अगर आर्टिफिशियली हाइब्रिडाइज कराया जाता है तो उसके स्टेप्स क्या-क्या होते हैं हम लोग ये देख लेते हैं।
सबसे पहला होता है इमेस्कुलेशन। इसमें क्या होता है, removal of anther at bud stage. Bud stage में ही एंथर को रिमूव कर दिया जाएगा ताकि उस प्लांट को हम एज अ फीमेल प्लांट क्या कर सके, यूज़ कर सके। ठीक है, यानी इमेस्कुलेशन में क्या हो रहा है, एंथर को रिमूव कर दिया जाता है बर्ड स्टेज में ताकि हम उस प्लांट को as a female plant treat कर सके। ये जो प्रोसेस है इसे हम बोलते हैं इमेस्कुलेशन। क्लियर। इसके बाद next step is bagging. Bagging में क्या होता है, covering of stigma by butter paper to prevent pollination by undesirable pollen grain. यानी स्टिग्मा को क्या करते हैं, कवर कर देते हैं किससे, बटर पेपर से, ताकि कोई अनचाहा अनडिजायरेबल पॉलन ग्रेन आकर के उसको पॉलिनेट ना कर दे। ठीक, तो इसे हम बोलते हैं बैगिंग। तीसरा है पॉलिनेशन। पॉलिनेशन क्या होगा, अब हम लोग डिजायरेबल पॉलन ग्रेन को ट्रांसफ़र करेंगे स्टिग्मा पे एंड फिर हम क्या कर देंगे, रीबैगिंग, स्टिग्मा को कवर कर देंगे टू प्रिवेंट कंटामिनेशन। कंटामिनेशन से बचने से बचने के लिए उसको क्या कर देंगे, फिर से कवर कर देंगे। यानी आर्टिफिशियली अगर हम हाइब्रिडाइज कराते हैं तो हमें इन सारे स्टेप्स को फॉलो करना होगा। पहला क्या होगा, इमेस्कुलेशन, यानी एंथर को रिमूव करना होगा बर्ड स्टेज में ताकि हम उस प्लांट को फीमेल प्लांट की तरह ट्रीट कर सकें। दूसरा, अब जो स्टिग्मा है उसको हम बटर पेपर से कवर कर देंगे ताकि कोई अनचाहा पॉलन ग्रेन आकर के उसको पॉलिनेट ना कर दें। ठीक है, नेक्स्ट is pollination. फिर हम डिजायरेबल पॉलन ग्रेन को ट्रांसफ़र करेंगे स्टिग्मा पे सुटेबल कंडीशंस के अंदर एंड फिर हम उसे कवर कर देंगे ताकि वो ख़राब होने से, कंटेमिनेट होने से बच जाए। क्लियर। तो these are the process of artificial hybridization. बच्चों यहाँ पे कुछ मैकेनिज्म है जो हमें बस याद होना चाहिए। मोर और लेस इससे क्वेश्चंस बहुत कम आते हैं, बट आप इसको याद रखिएगा कि कौन सा मैकेनिज्म है और किस प्लांट में होता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं ब्रिस्टल मैकेनिज्म, ये याद रखिएगा पिंगुक्यूला में होता है। पिस्टन मैकेनिज्म होता है सेंटोरिया में। लीवर या टर्न पाइप ये होता है सेल्विया में। ट्रांसलेटर मैकेनिज्म होता है कैलोट्रोपिस या ऑर्किड में। फ्लाई ट्रैप या ट्रैप डोर मैकेनिज्म होता है एरिस्टोलोकिया या फाइकस में। और गन पाउडर मैकेनिज्म होता है अर्टिका में। तो ये सारे कुछ मैकेनिज्म हैं और जिन जिन प्लांट्स में होता है उनके एग्जाम्पल्स हमने यहाँ मेंशन कर दिए, आपको इसे बस लर्न करना है। सो स्टूडेंट्स, अब हम लोग देखते हैं प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट, यानी फर्टिलाइजेशन से पहले कौन-कौन से इवेंट होते हैं। मतलब अब पॉलिनेशन हो चुका है तो अब, अब हम देखेंगे कि फर्टिलाइजेशन होने से पहले क्या इवेंट्स होते हैं। सबसे पहला तो यहाँ देख रहे हैं pollen pistil interaction. What is pollen pistil interaction? It include all the events from falling of pollen grain on stigma up to the entry of pollen tube inside the ovule. मतलब पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन में वो सारे इवेंट्स आते हैं, कहाँ से कहाँ तक, पॉलन ग्रेन जब स्टिग्मा पे गिरेगा तब से लेकर के
पॉलन ट्यूब जब एंट्री लेता है ओव्यूल में तब तक के सारे इवेंट को हम बोलेंगे पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन। क्लियर? अगर स्टेप्स की बात करें तो कौन-कौन से स्टेप्स है? पहला, formation of pollen tube and generative cell divides to form a pair of male gamete. यानी जो, अ, होता क्या है, पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, हम लोग पढ़ चुके हैं ऑलरेडी पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन कैसे होता है। और जनरेटिव सेल्स जो है डिवाइड करके क्या बनाते हैं, दो मेल गैमेट पढ़ा था हम लोगों ने। क्लियर? सो दो मेल गैमेट बन गया है। उसके बाद होता क्या है, cap block zone of pollen tube. Pollen tube का जो कैप ब्लॉक जोन है वो गोल्गी बॉडी में रिच रहता है, गोल्गी बॉडी वहाँ ज़्यादा रहता है, और वो क्या सिक्रीट करता है, पेक्टिनेज एंजाइम, ठीक है ना, विच डिजॉल्व्स, जो कि क्या करेगा, डिजॉल्व करेगा सेल्स ऑफ स्टाइल, स्टाइल के सेल्स को डिजॉल्व करेगा फॉर पैसेज एंड न्यूट्रिशन, ताकि आसानी से जो मेल गैमेट है वो जा सके और न्यूट्रिशन मिल सके, ठीक है ना। सो याद रखिएगा इस पॉइंट को, कैप ब्लॉक जोन जो है पॉलन ट्यूब का वो किस में रिच रहता है, गोल्गी बॉडी में, जो कि सिक्रेट करेगा पेक्टिनेज, जो कि स्टाइल के सेल्स को डिजॉल्व करने में हेल्प करता है ताकि आसानी से पॉलन ट्यूब पास कर सके और न्यूट्रिशन मिल सके। क्लियर? इसके बाद next, the growth movement of pollen tube is chemotropic, यानी जो पॉलन ट्यूब का जो ग्रोथ मूवमेंट है वो कैसा है, कीमोट्रॉपिक, मतलब केमिकल के थ्रू होता है। And male gamete through the pollen tube is siphonogamy, यानी और जो मेल गैमेट पॉलन ट्यूब के थ्रू जा रहा है वो कैसा है, वो है सिफनोगैमी। इन सारे टर्म्स को याद रखना है। Then क्या होगा, entry of pollen tube inside the ovule, ovule के इनसाइड किसका एंट्री होगा, पॉलन ट्यूब का, मोस्ट कॉमनली थ्रू माइक्रोफाइल। हम लोगों ने पहले भी पढ़ा है किस कौन से कौन से एंड से एंटर होता है ओव्यूल के, माइक्रोफाइल रीजन से, और इसे हम बोलते हैं पोरोगैमी, ठीक है। And the tip of pollen tube burst to release both the male gamete. जो पॉलन ट्यूब का टिप है वो क्या करेगा, जैसे ही माइक्रोफाइल रीजन से ओव्यूल में एंटर करेगा बर्स्ट हो जाएगा और मेल गैमेट को क्या करेगा, रिलीज कर देगा। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट is जो फिलीफॉर्म एपारेटस था, अगर आपको याद हो, ये क्या था, cellular thickening of synergids toward micropyle region. Micropyle region के टुवर्ड सेलुलर थिकनिंग था, किसका, सिनर्जिड्स का, which guides the entry of pollen tube. Pollen tube को किस तरह से इंटर करना है माइक्रोफाइल रीजन के थ्रू, ये कौन गार्ड करता है, ये फिलीफॉर्म एपरेटस गार्ड करता है। Clear? So pollen tube form कैसे हो रहा है ये भी हम लोगों ने देखा था। पॉलन ट्यूब फॉर्म होगा और जनरेटिव सेल्स क्या फॉर्म करेंगे, मेल गैमेट, ठीक।
फिर जो पॉलन ट्यूब है वो कैसे कैसे इंटर करेगा, तो सबसे पहले जो कैप ब्लॉक जोन होता है पॉलन ट्यूब का वो गोल्गी बॉडी में रिच होता है, तो वो क्या सिक्रीट करता है, पेक्टिनेज, जो कि स्टाइल के सेल्स को डिजोल्व करेगा, तो आसानी से पॉलन ट्यूब क्या होगा, अंदर की तरफ आएगा। और फिर पॉलन ट्यूब का जो ग्रोथ मूवमेंट होता है वो कीमोट्रॉपिक होता है। मेल गैमेट का जो पॉलन ट्यूब के थ्रू मूवमेंट होता है उसे हम बोलते हैं सिफनोगैमी। तो पॉलन ट्यूब इंटर करेगा इनसाइड the ovule मो किसके थ्रू, माइक्रोफाइल रीजन के थ्रू, और ये कौन गार्ड करता है, ये गार्ड करता है फिलीफॉर्म एपरेटस। तो these are the pre fertilization event जो हमें लर्न होना चाहिए। सो स्टूडेंट्स, अब हम लोग देखेंगे फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन कहने का मतलब fusion of male and female gamete, है ना। सो फर्टिलाइजेशन यहाँ दो तरह से होता है एंजियोस्पर्म में, कौन कौन सा, एक तो सिनगैमी यानी फ्यूज़न और दूसरा होता है ट्रिपल फ्यूज़न। ध्यान से देखिएगा, जेनरेटिव फर्टिलाइजेशन, सिनगैमी को हम क्या बोलते हैं, जेनरेटिव फर्टिलाइजेशन। इसमें क्या होता है कि पॉलन ट्यूब का जो एक मेल गैमेट है हैप्लॉइड है, और ओव्यूल में आपको क्या मिल रहा है, एक एग मिल रहा है। तो मेल गैमेट और एग क्या करेंगे, फ्यूज़ करेंगे, दोनों हैप्लॉइड है तो मिलकर के बनाएंगे जाइगोट जो कि डिप्लॉयड होगा, तो उससे जो एम्ब्रायो बनेगा वो भी क्या होगा, डिप्लॉयड होगा। क्लियर। तो इसे हम बोलते हैं सिनगैमी। दूसरा जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है इसे हम बोलते हैं ट्रिपल फ्यूज़न। यहाँ पे क्या होगा, वेजिटेटिव, इसे हम बोलते हैं वेजिटेटिव फर्टिलाइजेशन। यहाँ पे एक मेल गैमेट जो बच गया है वो फ्यूज़ करेगा किसका, पोलर न्यूक्लियाई यानी सेंट्रल सेल के साथ। सेंट्रल सेल में दो न्यूक्लियस है, एन प्लस एन, इसे हम क्या बोलते हैं, सेकेंडरी न्यूक्लियस यानी टू एन। ये हम लोगों ने पहले डिस्कस करा हुआ है, इवन प्लांट किंगडम में भी पढ़ा हुआ है। तो ये दोनों क्या करेंगे, फ्यूज़ करके क्या बनाएंगे, पी ई एन यानी प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस, जो कि हो जाएगा थ्री एन क्यू, क्योंकि मेल गैमेट हैप्लॉइड है और पोलर न्यूक्लियाई में दो न्यूक्लियस है तो तीनों मिलकर के थ्री एन बना देंगे। And finally primary endosperm nucleus से क्या बन जाएगा, endosperm which is three N. यानी ट्रिपल फ्यूज़न का रिजल्ट मिलेगा आपको इंडोस्पर्म, और फर्टिलाइजेशन यानी सिनगैमी का जो रिजल्ट है वो मिलेगा जाइगोट। क्लियर। तो ये जो दोनों है ये क्या है, दोनों ही तरीके से एंजियोस्पर्म में क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। इसके बाद फर्टिलाइजेशन के बाद का इवेंट अगर हम देखें, स्ट्रक्चर्स की बात करें तो पहले जो ओवरी था फर्टिलाइजेशन के बाद वो फ्रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, जो ओवरी वॉल था वो फ्रूट वॉल यानी पेरिकार्प में कन्वर्ट होगा। आउटर इंटेगुमेंट जो ओव्यूल का था वो आउटर सीड कोट बनाएगा यानी testa, inner integument inner seed coat बनाएगा यानी टेगमेन, एंड ओव्यूल क्या बनाएगा, सीड बनाएगा। And nucellus generally degenerate but it persist to form perisperm. Generally क्या होगा, ये डीजनरेट हो जाता है बट
परसिस्ट टू फॉर्म क्या, पेरीस्पर्म। क्लियर। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो एम्ब्रायो सैक, एम्ब्रायो सैक जो है वो, अ, डीजनरेट हो जाता है। एंटीपोडल सेल सिनर्जिड्स और, अ, एंटीपोडल सेल्स और सिनर्जिड ये भी क्या हो जाते हैं, डीजनरेट हो जाते हैं। जो पोलर न्यूक्लियाई है वो हमने देखा इंडोस्पर्म में कन्वर्ट हो रहा है ना ट्रिपल फ्यूजन के बाद, और एग किसमें कन्वर्ट हो रहा है, जाइगोट, वो फर्दर एम्ब्रायो में। ठीक है, तो these are some of the structures जो कि, अ, किसमें मिलेंगे आपको, फर्टिलाइजेशन के बाद मिलेंगे। क्लियर। अब यहाँ नेक्स्ट है, if the male plant is four N, अगर मेल प्लांट फोर है and female plant two N है, then what will be the ploidy of following structure. तो इन सारे स्ट्रक्चर का प्लॉइडी क्या होगा, तो यहाँ पे मैंने मेंशन किया है प्लॉइडी। बच्चों एक बार ये जो क्वेश्चन है ये आप खुद से सॉल्व करके देखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में अगर हम मिले, मिलते हैं तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी क्वेश्चन के साथ आगे बढ़ेंगे। ठीक है, सो आज के लेक्चर के लिए इतना ही। Thank you.